द्रौपदी के चीरहरण को पहले ही क्यों नहीं रोक पाए श्री कृष्ण? ये थी वजह। Mahabharat की कहानी हिंदू धर्म के पवित्र ग्रंथ के तौर पर जानी जाती है, जिसमें मौजूद अधिकांश ही पात्र हिंदू धर्म में विशेष व्यक्तित्व के तौर पर पूजे जाते हैं। यही कारण है कि Mahabharat की कहानी 21वीं सदी में भी काफी प्रासंगिक मानी गई है। Mahabharat की कहानी में आपने द्रौपदी के चीरहरण के बारे में भी अवश्य सुना होगा। Mahabharat की कहानी के अनुसार जब पांडव कौरवों से जुए में हार गए थे, तब कौरवों में दुर्योधन ने पांडवों की धर्मपत्नी द्रौपदी को सम्मानित लोगों की सभा में नग्न अवस्था में लाने का आदेश दिया था, जिस पर पांडव समेत हस्तिनापुर के प्रबुद्ध जन भी कुछ नहीं कर पाए थे। लेकिन ये सर्वविदित है कि द्रौपदी का चीरहरण होने से श्री कृष्ण ने बचाया था। लेकिन जिस युग में स्वयं भगवान विष्णु ने अवतार लिया था, उस युग में कैसे एक स्त्री का इतना अपमान हो गया। भगवान श्री कृष्ण द्रौपदी के चीरहरण को पहले से ना रोक पाए। तो चलिए जानते हैं क्या है इसके पीछे की कहानी। भागवत गीता में श्री कृष्ण ने कहा है कि हर व्यक्ति को उसके कर्मों का फल भुगतना पड़ता है। ऐसे में जब द्रौपदी को हस्तिनापुर की सभा में बालों समेत घसीट कर लाया गया, तब पांडव और हस्तिनापुर के सभी बड़े लोग इस वाक्यांश को देखकर चुप रहे। ऐसे में ये प्रश्न उठता है कि भगवान श्री कृष्ण द्रौपदी का चीरहरण क्यों ना रोक सके। इसके पीछे का उत्तर जानने के लिए हमें श्री कृष्ण की इस बात को समझना पड़ेगा। भगवान श्री कृष्ण के मुताबिक जब भी किसी व्यक्ति को दुख का अनुभव होता है या परेशानी महसूस होती है, तब व्यक्ति अक्सर ईश्वर को याद करता है, जिसके बाद भगवान किसी ना किसी रूप में व्यक्ति की मदद करते हैं। श्री कृष्ण की माने तो जब पांडव कौरवों से जुए में हार गए थे, तब उन्होंने ईश्वर यानी कि श्री कृष्ण को याद करना मुनासिब नहीं समझा। इतना ही नहीं, जब द्रौपदी को बाल पकड़कर दुशासन भरी सभा में ले जा रहा था, तब भी द्रौपदी ने भगवान श्री कृष्ण को याद नहीं किया। इतना ही नहीं, सभा में उपस्थित किसी भी व्यक्ति के मन में ये प्रश्न नहीं उठा कि इस कठिन घड़ी में भगवान श्री कृष्ण को याद किया जा सके। ऐसे में जब द्रौपदी ने भगवान श्री कृष्ण को याद किया, तब भगवान श्री कृष्ण ने द्रौपदी की रक्षा की। ऐसे में इस कहानी से अभिप्राय है कि परिस्थितियां चाहे कैसी भी हो, ईश्वर को याद कर लेने मात्र से ही वो आपकी परेशानियों का हल ढूंढने में आपकी मदद करते हैं।